ये सात मीटर और अस्सी सेंटीमीटर की साड़ी है, यानी नौवारी साड़ी थी। ब्लाउज़ पीस मैंने कट कर लिया है और अब मैंने साड़ी को नापा है तो सात मीटर और अस्सी सेंटीमीटर की साड़ी है। शाही मस्तानी पैटर्न बनने वाला है और यहाँ पे मैंने दो मीटर का अस्तर ले लिया है। तो आइए सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग कर लेते हैं। अस्तर को इस तरह एक बार फोल्ड करने के बाद एक बार और फोल्ड कर लिया है और अब हम सबसे पहले लंबाई का नाप लेंगे। यहाँ पे लंबाई है चालीस इंच और सीट घेर है फोर्टी वन इंच, यानी इकतालीस इंच। लंबाई फोर्टी और सीट घेर फोर्टी वन। तो यहाँ पे ये चालीस इंच लंबाई है, लेकिन ऊपर से है लगभग तीन से चार इंच का पट्टा लगने वाला है। फिर भी हम इसमें दो इंच एक्स्ट्रा ही लेते हैं, इसलिए थर्टी नाइन पर ही मैं मार्किंग कर रही हूँ। और ये इतना सा ही ज़्यादा है तो मैं इसे ऐसे ही रहने देती हूँ। सबसे पहले अब मोहरी का नाप ले लेंगे, पैर के पास वाला भाग आठ इंच पे मार्किंग कर लेनी चाहिए। और अब हम सीट घेर का नाप लेंगे। तो सीट घेर है यहाँ पे फोर्टी वन, फोर्टी वन का चौथा हिस्सा, यानी इसके बराबर चार भाग हमें कर देने हैं, तो सवा दस हो गया। अब इसमें हमें दो इंच मिलाना है, तो सवा ग्यारह और ये सवा बारह। और यहाँ पे हमें मार्किंग कर लेनी है। सभी पल्ले बराबर कर लेने हैं, ऊपर से एक्स्ट्रा हिस्सा मैं कट ही कर लेती हूँ। और अब यहाँ पे सीट घेर का तीसरा हिस्सा हमें लेना होता है। जब भी हम आसन बनाते हैं सीट घेर का तीसरा हिस्सा हमें लेना होता है। कब? जब हम पट्टी ऊपर से लगा रहे हैं। यदि अंदर की ओर से पट्टी लगा रहे हैं तो हमें दो इंच एक्स्ट्रा ले लेना चाहिए। तो यहाँ पे मैं ऊपर की ओर से बॉर्डर लगाने वाली हूँ कमर पर, तो केवल तीसरा हिस्सा यहाँ पे मैं ले लेती हूँ। तो फोर्टी वन का तीसरा हिस्सा लगभग हुआ साढ़े तेरह, साढ़े तेरह पर ही मैं मार्किंग कर रही हूँ, क्योंकि लगभग तीन से चार इंच का पट्टा ऊपर आएगा बॉर्डर का। और अब यहाँ से ढाई इंच आगे जाना है। यदि कस्टमर आपसे कहता है कि नीचे ज़मीन पर गोदी बनाकर बैठना है हमें, तो फिर यहाँ से तीन इंच का आसन ले लेना चाहिए, क्योंकि तीन इंच के आसन यदि होगा तो आसानी से गोदी बनाकर बैठ सकता है कस्टमर। तो यहाँ से इस तरह से क्रॉस में अब टेप रखनी है हमें लगभग सवा इंच, क्योंकि ये तीन इंच पर हमने लिया, ढाई इंच पर ले तो एक इंच लिया जाए तो भी चलता है। लगभग सवा इंच पर मैं मार्किंग कर रही हूँ और इस तरह से शेप दे देना है। अब ये वाली लाइन और ये वाली लाइन इसे मिला लेना है और अब कट कर लेना है। अब ये अस्तर के दो पल्ले मैंने कट कर लिए हैं, इसे मैं साइड में रख देती हूँ और अब हम साड़ी कट करेंगे। साड़ी को मैंने सीधा रख लिया है और साड़ी सीधी रखने के बाद इतना ध्यान रखना है कि जो पल्लू वाला भाग है ये हमारे सीधे हाथ की ओर है, उजवे हाथ की ओर, राइट हैंड की ओर है, और बाकी की पूरी साड़ी मेरे उल्टे हाथ की ओर है, डावे हाथ की ओर है।
अब यहाँ से हमें नाप लेना है, मेरी ओर वाली बॉर्डर से हमें नाप लेना है लंबाई। हमारी कमर से पैर तक की जितनी लंबाई है चालीस इंच है, तो चालीस इंच एक बार, चालीस इंच दूसरी बार और अठारह इंच, एटीन इंच, यानी फोर्टी, फोर्टी और एटीन इंच। इस तरह मैंने मार्किंग कर ली, चालीस, चालीस और अठारह। और इस ओर से यानी आपकी ओर जो बॉर्डर है इस ओर से लंबाई का दो गुना, यानी चालीस और चालीस, फोर्टी और फोर्टी। और दोनों निशानों को इस तरह से मैंने क्रॉस में मिला लिया है और अब इसे कट कर लेना है। ये हमारा पल्लू कट हो जाएगा। तो ये वाली जो बॉर्डर है, जो मेरी ओर वाली बॉर्डर है, तो इस निशान से जितना बड़ा बॉर्डर है यहाँ से हमें बिल्कुल सीधा कट करना है, इस तरह क्रॉस में कट नहीं करना। इस तरह से सीधा कट कर लिया मैंने और अब पल्लू कट कर लेना है। ये सामने वाली टेप और ये पीछे वाली टेप, पीछे वाली टेप में जो छोटे छोटे नंबर होते हैं ये सेंटीमीटर के होते हैं और सौ सेंटीमीटर यानी एक मीटर होता है, यानी कि लगभग थर्टी नाइन इंच। तो अब यहाँ से हमने पल्लू कट कर लिया है, ये क्रॉस वाला भाग यहाँ से हमने पल्लू कट किया, अभी भी साड़ी सीधी है। और अब ये वाला जो छोटा वाला भाग है उस ओर इस तरह से क्रॉस में है, तो उस ओर बड़ा वाला भाग है, इस छोटे वाले भाग से यहाँ से हमें नाप लेना है एक मीटर और अस्सी सेंटीमीटर। इस तरह से हमें नाप लेना है, निशान लगा लेना है और बॉर्डर के नीचे से हमें कट करना है। यहाँ से इस तरह से हमें कट कर लेना है कपड़ा, एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर इस तरह कट कर लेना है। और इस ओर से भी बॉर्डर को कट नहीं करना है, इस तरह से हमें कट करके निकाल लेना है कपड़ा। एक मीटर और अस्सी सेंटीमीटर यानी सौ सेंटीमीटर मैंने नापा और इसके बाद फिर से मैंने अस्सी सेंटीमीटर तक नाप ले लिया, यानी एक मीटर और अस्सी सेंटीमीटर कपड़ा मैंने यहाँ से कट कर लिया। तो मैंने इस तरह से कट किया है, बॉर्डर में थोड़ा कपड़ा लगा हुआ है और फिर यहाँ तक हम आए, ये एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर हम अंदर आए, फिर हमने इस तरह से ये कट कर लिया और इस और वाली बॉर्डर को भी हमने इसी तरह से रहने दिया है, बॉर्डर में थोड़ा कपड़ा अभी भी बाकी है, तो ये इस तरह से हमने कट कर लिया है। अब ये जो कपड़ा निकला हुआ है इसकी हम प्लीट कट करेंगे। अब प्लीट बनाने के लिए हमने जो कपड़ा कट किया एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर, ये इस तरह से एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर से है और ये साइड वाला भाग इतना, और इस ओर वाला भाग जो है ये क्रॉस में है इस तरह से, क्योंकि हमने इस ओर से पल्लू कट किया हुआ था तो ये इस तरह से है। मेरी ओर वाला भाग छोटा है और आपकी ओर वाला भाग ये बड़ा है। अब यहाँ से हम नाप लेंगे बारह इंच। इस तरह से मैंने टेप रखी और बारह इंच पर एक निशान लगा लिया। ये हमने जो सबसे लंबा वाला भाग है उस ओर हमने निशान लगाया और ये बड़ा वाला जो भाग है उस ओर से। अब हमें जो दूसरा निशान लगाना है ये वाला भाग, ये जो हमने सीधा कट किया हुआ था इसे बिल्कुल बीच में ले लेना है यूं, और यहाँ पे मैं कट लगा लेती हूँ।
इस तरह से। और अब जो ये मैंने कट लगाया है, ये वाला भाग और ये जो हमने निशान लगाई है यहाँ पे बारह इंच का, इन दोनों निशानों को मिला लेना है। अब ये जो बारह इंच पर हमने निशान लगाया वहाँ पे हमने टेप रख दी और जो दूसरा वाला छोर है साड़ी का, जिस ओर हमने बिल्कुल बीचों बीच में निशान लगाया था, उस ओर इस तरह से टेप और स्केल दोनों को मिलाकर मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली है। और अब हम टेप को और स्केल को हटा लेते हैं और इस भाग से इसे पूरा कट कर लेना है। अब इसे हमने कट कर लिया है। अब जो दो बराबर वाले भाग हैं, इस भाग को, ये जो बड़ा वाला भाग है, इस इस ओर से चौड़ा वाला भाग है ना, और इस ओर से दोनों बराबर वाले भाग हैं, बस इस वाले पल्ले को यूँ घुमा लेना है, इस तरह से घुमा लेना है यूँ। ये भी भाग सीधा है, बूटियाँ सीधी हैं और ये वाली भी साड़ी सीधी है, यानी उल्टी नहीं है ये साड़ी। इस तरह से ये दोनों भाग बिल्कुल बराबर बराबर हो गए हैं। और अब इसे इस तरह से रख देना है उल्टा इसके ऊपर। यहाँ पे एक सिलाई लगा लेनी है और फिर इसे खोल लेना है। अब मेरी ओर वाला जो भाग है पूरा सीधा है और आपकी ओर वाला जो भाग है पूरा क्रॉस में है, तो इस पूरे क्रॉस वाले भाग में हमें बॉर्डर लगानी है और फिर इसकी हम प्लीट तैयार करेंगे। इसी ओर से हमने पहले पल्लू कट किया और इसके बाद में प्लीट के लिए यहाँ से कपड़ा भी कट कर लिया। अब हम साड़ी के अंदर के भाग की ओर चलेंगे। ये वाला जो भाग है यहाँ से हम काष्टा कट करेंगे। तो इसके लिए पहले इसे फोल्ड कर लेना है इस तरह से, यानी बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर आ जाए इस तरह से इसे रख देना है। और अब यहाँ से नाप लेना है हमें जो हमारी कमर से पैर तक की लंबाई है, इसमें पाँच इंच और मिला देना है। तो हमारी कमर से पैर तक की लंबाई है चालीस इंच, तो यहाँ से हमें फोर्टी फाइव इंच का नाप लेकर कपड़े को इस तरह से कट कर लेना है। अब ये फोर्टी फाइव इंच हमने कट कर लिया है कपड़ा, किसी भी एक और, इस ओर या इस ओर, क्योंकि डबल कास्टम जब हम बनाते हैं तो किसी भी ओर एक और आसन वाला भाग रख लेना चाहिए। अस्तर वाला भाग मैंने रख लिया है और ये आसन वाला भाग मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, इसे भी कट कर लेना है हमें। और जो दूसरा वाला छोर है, जो फोल्डिंग वाला भाग है, वहाँ से एक और आसन हमने ड्रॉ किया और एक और से हमें सिक्स इंच इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। छः इंच पर गोलाई दे देनी है और ये भाग भी कट कर लेना है। दोनों भाग कट कर लिए हमने और ये अब हमारा डबल काष्टा कट हो गया है। यहाँ से भी मैंने इसे कट करके अलग अलग कर लिया है। इस ओर से हमने पल्लू कट किया, इसके बाद यहाँ से प्लीट वाला कपड़ा कट कर लिया और इस ओर से हमने काष्टे वाला भाग कट कर लिया। अब ये जो बॉर्डर है ये हमें पूरी कट कर लेनी है, इसी तरह से इस ओर की भी और इस ओर की भी। इस ओर से और उस ओर से बॉर्डर को मैंने कट कर लिया है और अब कपड़े को मैं इस तरह से फोल्ड कर लेती हूँ। इस तरह से फोल्ड करने के बाद अब एक बार इस तरह से हमें फोल्ड कर लेना है। और अब मैं नाप ले लेती हूँ। हमारा कमर से पैर तक का जो लंबाई का नाप है यह है चालीस इंच। इससे कम से कम दस इंच ये बड़ा होना चाहिए। थोड़ा बहुत बड़ा हो तो भी चलता है, लेकिन दस इंच बड़ा हो तो ये सुंदर दिखाई देता है। तो हमारी चालीस इंच लंबाई है और ये लगभग दस इंच बड़ा हो रहा है, चालीस से पचास इंच, यानी ये पूरा पचास इंच के दो पल्ले हो गए हैं। अब इस पर हम अस्तर का कपड़ा रख देंगे। अस्तर का कपड़ा मैंने रख दिया है और अस्तर वाला जो कपड़ा है इस पर हमें बॉर्डर को रखना है और बॉर्डर जितनी बड़ी है उससे एक इंच बड़ा इस तरह से अस्तर वाले भाग को फोल्ड कर देना है। और अब इस भाग को यहाँ पे रख लेना है। मेरी ओर वाला भाग फोल्डिंग वाला भाग है, इस ओर से सभी पल्ले खुले हैं। तो इस तरह से रखने के बाद अब हमें यहाँ से इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है और यहाँ से हमें लाइन ड्रॉ करनी है इस तरह से। यहाँ तक लाइन ड्रॉ करने के बाद इसे पहले ऊपर की ओर ले लेना चाहिए। यहाँ निशान लगा लें और फिर इन दोनों निशानों को हमें जोड़ लेना है। अब इस ओर वाला हिस्सा हमने इस तरह से कट कर लिया है यूँ, और कमर वाले हिस्से को ऊपर की ओर रखकर यहाँ पे हमने मार्किंग कर ली और फिर दोनों भागों को जोड़कर ये दो पल्ले हमने कट कर लिए हैं, एक और ये दूसरा। अब ये जो दोनों ओर की बॉर्डर कट थी, इसमें जो लंबी वाली बॉर्डर है, एक बॉर्डर थोड़ी सी लंबी है ये, इस लंबी वाली बॉर्डर को मैं ले लेती हूँ और जो प्लीट वाला कपड़ा हमने कट करके रखा हुआ था उसमें क्रॉस भाग में मैं इसे जोड़ लेती हूँ। अब हमने जो प्लीट वाला कपड़ा था पूरे क्रॉस वाले भाग में इस तरह से बॉर्डर को जोड़ लिया है आखिरी तक पूरा। यहाँ तक हमने बॉर्डर को जोड़ लिया है, सिलाई लगा ली हमने। इसके बाद बॉर्डर को पलटा कर यहाँ से भी एक सिलाई लगा ली है। अब ये जो चौड़ा वाला भाग है, ये वाला भाग इस तरह से है और इस तरह से क्रॉस में है, तो यहाँ पर यहाँ पे बॉर्डर वाला भाग है। इस ओर हम अस्तर वाला कपड़ा रख देंगे, यानी आसन वाला भाग, कमर वाला भाग इस तरह से हमने रखा और ये जो आसन वाला भाग है इस तरह से हम रख देंगे। ये वाला भाग बिल्कुल सीधा होना चाहिए। और अब ये आसन वाला भाग इसी तरह से हम कट कर लेंगे। ये वाला भाग बड़ा है लेकिन यहाँ पे हम चिमटियाँ लेकर इसे बराबर कर लेंगे, तो इसे कट कर लेना है। अब इसे मैंने कट कर लिया है और अब ये जो भाग है ये कमर की ओर आएगा और ये भाग पैर की ओर आएगा। तो अब यहाँ से हम निशान लगाएंगे। निशान आठ आठ इंच के अंतर पर भी लगाए जा सकते हैं या फिर सेवन एंड हाफ इंच के अंतर पर। यहाँ पर पहला निशान मैं तीन इंच के अंतर पर लगा रही हूँ, थ्री इंच। इसके बाद आठ इंच पर लगाए जा सकते हैं या साढ़े सात। तो यहाँ पे मैं साढ़े सात, सेवन एंड हाफ इंच पर मार्किंग कर रही हूँ। सभी निशान आखिरी तक सेवन एंड हाफ इंच पर लगा लेने हैं। अभी हमने आखिरी तक साढ़े सात, साढ़े सात इंच के अंतर पर सभी निशान लगा लिए हैं।
अब कपड़े को मैं यूँ कर लेती हूँ इस तरह आड़ा। अब ये जो पहला निशान लगाया है हमने तीन इंच के अंतर पर, यहाँ पर इस निशान को हमें छोड़ देना है। इसके बाद ये जो दूसरा वाला निशान है साढ़े सात इंच के अंतर पर जो हमने लगाया, इस तरह हमने प्लीट बनाई और इस पहले निशान पर इसे रख देना है। इसके बाद इसके आगे वाला निशान फिर से इस तरह से पकड़ना है, इसकी प्लीट बनानी है और ये जो पहली वाली प्लीट है इस पर हमें इसे रख देना है यूँ। और पहली प्लीट और दूसरी प्लीट में थोड़ा-थोड़ा अंतर होना चाहिए। इसी तरह से सारी प्लीट पकड़ते हुए हमें सारे निशान को पकड़ते हुए प्लीट बनानी है और इसी तरह रखते जानी है एक के ऊपर एक, और सभी में थोड़ा-थोड़ा सा अंतर होना चाहिए। अब ये इस तरह से हमने सारी प्लीट्स ले ली हैं और ये जो प्लीट्स का अंतर है मैंने काफ़ी कम रखा हुआ है, लगभग पाव पाव इंच। यदि आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा इस तरह से भी रख सकते हैं और या इससे भी ज़्यादा रखा जा सकता है। पिनें लगा लेनी है, सभी प्लीट्स में भी पिनें लगा लेनी है। फिर ऊपर की ओर एक सिलाई लगा लेनी है और यहाँ इस बॉर्डर में एक सिलाई लगा लेनी है इस तरह उठाकर, मतलब सारे प्लीट्स के साथ में सिलाई लगाना कठिन होगा। इसके बाद इसमें हम टाँके भी लगाएंगे। सभी प्लीट्स पर एक एक पिन को हटाते हुए मैंने यहाँ टाँका ले लिया है। इस ओर टाँके नहीं लेने हमें, बाहर की ओर टाँके लेने हैं। जिस ओर ये प्लीट्स हैं वहाँ नहीं लेने, इस ओर नहीं लेने हैं। यहाँ ले लिया है, यहाँ ले लिया है, एक टाँका मैंने यहाँ ले लिया है। इस तरह से जुड़ जाता है एक प्लीट का एक प्लीट में। इस तरह से सारे टाँके जुड़ गए हैं। इस ओर टाँके लेने से क्या होता है कि आप शाही मस्तानी इसी तरह से पहन सकते हैं और आप इस तरह से फोल्ड करके पिने लगा लें तो आप इसे राजलक्ष्मी में भी बदल सकते हैं, यानी दो पैटर्न की साड़ी हो जाएगी टू इन वन। लेकिन यदि आप इस ओर टाँके लगाते हैं तो फिर इसे आप शाही मस्तानी ही पहन सकते हैं, राजलक्ष्मी ये नहीं हो पाएगी। और इसके बाद मैंने इसमें प्रेस भी कर ली है। अब हम सलवार वाला भाग तैयार करेंगे। बॉर्डर को हमने जोड़ लिया है और ऊपर से भी एक सिलाई लगा ली है। अब इसे उल्टा कर लेना है और जो अस्तर वाला भाग है यहाँ तक सिलाई लगाने के बाद ये वाला भाग इस तरह से है तो इसे यहाँ से इस तरह से धीरे धीरे करते हुए यूँ हमें साइड में ले लेना है और यहाँ से यहाँ तक भी सिलाई लगा लेनी है इस आसन वाले भाग तक। और इसी तरह से ये वाला भाग भी, ये इतना गैप रहेगा तो इसे इसी तरह से सिलाई लगाते हुए धीरे धीरे सरकाते हुए हमें इसे यूँ साइड में ले लेना है और इस आसन वाले भाग तक सिलाई लगा लेनी है। यदि ये भाग थोड़ा ऊपर हो रहा है तो एक चिमटी लगाई जा सकती है। इसके बाद अब ये जो कमर वाला भाग है सीधा, इस कमर वाले भाग को ऊपर की ओर लेकर यहाँ भी सिलाई लगा लेनी है। आसन वाले भागों में हमें अभी सिलाई नहीं लगानी। नीचे की ओर से सिलाई लगा ली है, साइड से सिलाई लगा ली है, कमर की ओर से सिलाई लगा ली है। अब ये जो आसन वाला भाग खुला हुआ है, अब हमें इसे सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद ये कमर वाला भाग है, यहाँ से हमें इस तरह चिमटियाँ लेनी है। इस तरह चिमटियाँ लेते हुए हमें आसन वाले भाग को यहाँ बराबरी में सिलाई लगाकर जोड़ लेना है और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे भी हमें कट कर लेना है। अब ये दोनों ओर हमने आसन में चिमटियाँ लगाकर इसे जोड़ लिया है और ये इस तरह से धोती जैसा लुक आ गया है। चिमटियाँ हमने इस तरह से लगा ली हैं। अब ये जो कमर वाला भाग है इसे मैं मेरी ओर कर लेती हूँ और बॉर्डर वाला भाग आपकी ओर कर लेती हूँ, यानी ये दोनों ओर आसन वाले भाग आ गए। अब ये कमर वाला हिस्सा मेरी ओर है और मेरा सीधा हाथ, मेरा वो जो हाथ राइट हैंड, इस ओर हमें पल्लू जोड़ना है। तो पल्लू को मैं खोल लेती हूँ अच्छी तरह से। पल्लू का कपड़ा भी सीधा होना चाहिए, बॉर्डर भी सीधी है ये। और अब ये जो आसन वाला भाग है इससे चार से पाँच इंच नीचे इस तरह से हमें बॉर्डर को रखना है। यहाँ सिलाई लगा लेनी है और इसके बाद चिमटियाँ लेते हुए पल्लू को हमें जोड़ लेना है आसन में। और कहाँ तक जोड़ना है, ये जो कमर वाला भाग है इससे एक इंच नीचे तक ये बॉर्डर आनी चाहिए। इस तरह हमें चिमटियाँ लेकर सिलाई लगाकर जोड़ लेना है। इस आसन में पल्लू जुड़ेगा और जो दूसरा वाला आसन है इसी का ये वाला आसन, यहाँ पर हमें प्लीट जोड़नी है। तो प्लीट को हम किस तरह से जोड़ेंगे, ये सीधी प्लीट है, इसे हमें उल्टी कर देना है। ध्यान रखना है पल्लू सीधा जोड़ना है, लेकिन प्लीट वाला भाग जो है इसे हमें उल्टा जोड़ना है। अब ये आसन वाला भाग बड़ा है प्लीट का, तो इससे हम ये जो गोल वाला भाग है यहाँ पर से हम चिमटियाँ लेना शुरू करेंगे। इस तरह से चिमटियाँ लगाते हुए इसे यहाँ सिलाई लगा लेनी है। और अब ये जो पैर वाला भाग है इस तरह से हमें इस पैर वाले भाग में भी इसे जोड़ लेना है। अब ये वाला भाग थोड़ा सा बड़ा हो रहा है यहाँ से, तो यहाँ पर एक दो बिल्कुल बारीक बारीक चिमटियाँ लेकर हमें इसे बराबर कर लेना चाहिए। अब इस ओर हमने प्लेट भी जोड़ ली है और जो पल्लू वाला भाग है यहाँ पर हम काष्टा जोड़ेंगे। तो इसे मैं आड़ा कर लेती हूँ ताकि आप अच्छी तरह से देख सकें। इस तरह से मैंने कर लिया है। ये पैर वाला भाग है सलवार का। अब जो हमने काष्टा कट किया हुआ था, ये हमने काष्टा कट किया था, ये आसन वाला भाग, और यहाँ से हमने गोलाई ली हुई थी। तो ये आसन वाला जो भाग हमने कट किया हुआ था ये इस पर रख दिया हमने, क्योंकि काष्टा डबल कट हुआ था, हमने दो काष्टे कट किए थे। तो ध्यान रखना है कि ये बॉर्डर सीधी होनी चाहिए, जब हम इसमें लगा रहे हैं तो ये बॉर्डर कपड़ा सीधा होना चाहिए। आसन वाले भाग में बिल्कुल बराबरी में हमें सिलाई लगा लेनी है। अब ये जो सलवार की बॉर्डर है, इस बॉर्डर को हमें यूँ करके यहाँ पर ले आना है और यहाँ से लगभग आठ इंच तक बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लेनी है। अब ये वाला जो भाग है, ये सलवार वाला भाग और ये काष्टे का भाग, तो अब इसे हमें यहाँ से बॉर्डर तक भी लगभग तीन चार इंच तक बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लेनी है और बीच में इस साड़ी की बारीक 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 चिमटियाँ लगा लेनी है, यानी बीच में चिमटियाँ आ जाएंगी। अब हमने पूरा सिलाई लगाकर आसन को जोड़ लिया है और चिमटियों वाला भाग इतने भाग में आ गया है। अब इसी तरह से बिल्कुल हमने दूसरा वाला जो सलवार वाला भाग था इसमें भी आसन जोड़ लिया है, लेकिन जोड़ते समय इस बात का ध्यान रखना है कि ये आसन जिस ओर है उसी के पास में ये वाला आसन जोड़ना है, सलवार के दूसरे वाले आसन में नहीं जोड़ना है। दोनों आसपास में रहें, इस बात का ध्यान रखना है। और दोनों की जो बॉर्डर है ये सीधी है। अब इतना हो जाने के बाद एक पल्ला सीधा रखना है और इस पर दूसरा पल्ला उल्टा रख देना है और दोनों आसन वाले भागों में हमें सिलाई लगा लेनी है, बिल्कुल इस तरह से। यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है, यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है और सिलाई लगाने के बाद फिर इसे इस तरह से कर लेना है और सारे काष्टे पल्लू सभी भागों को अंदर करते हुए यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेनी है और फिर यहाँ से यहाँ तक दो बार सिलाई लगा लेनी है। इंटरलॉक या जिगजैग की सुविधा हो तो वो भी कर लेना है। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद इसे पलटाकर सीधा कर लिया है मैंने और ये सामने वाला भाग है। अब ये सिलाई वाला भाग, ये सिलाई वाला भाग और ये सिलाई वाला भाग, इन दोनों सिलाई वाले भागों को इस तरह से मिला लेना है। ये भाग और ये भाग, इन दोनों के बिल्कुल बीच वाला भाग, यहाँ पर हमें इस बॉर्डर का बीच वाला भाग फिक्स कर देना है और सिलाई लगा लेनी है। और जो पीछे वाला भाग है, ये वाला भाग काष्टे वाला, अब ये एक पल्ला सीधा है, इस पर ये दूसरा पल्ला काष्टे का इस तरह से रखना है और ये भाग इस कमर से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ से लगभग 10 से 12 इंच तक हमें सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद ये जुड़ जाएगा और फिर ये वाला जो भाग है, इस ओर का जो पल्ला है, इस ओर हमें प्लीट ले लेनी है और इस ओर वाला जो भाग है इसकी हमें इस ओर प्लीट ले लेनी है और इसे भी कमर से इस तरह से जोड़ लेना है। सिलाई वाला भाग बिल्कुल सिलाई वाले भाग की ओर आए, ये सिलाई वाला भाग, और सिलाई लगाकर फिक्स कर देना है। अब ये काष्टे में हमने सिलाई लगा ली है और सिलाई लगाकर इसे कमर में भी हमने फिक्स कर लिया है। अब ये जो सामने वाला भाग है इसमें हमें ऊपर की ओर नेफा पट्टी लगा रही है, तो यहाँ बॉर्डर काफ़ी चौड़ा है इसलिए थोड़ी सी ही मैंने अस्तर की पट्टी इसमें जोड़ी हुई है। अब इसे हमें पहले सीधा जोड़ लेना है बॉर्डर को, और जोड़ना कहाँ से है, ये आसन वाला भाग और ये आसन वाला भाग और ये कमर वाला भाग, इन दोनों के बीच से यहाँ से हमें पहले ये सीधा वाला भाग इस तरह से जोड़ लेना है। दो सिलाई लगाकर नीले रंग का धागा पिरो लेना चाहिए। इसके बाद इसे पीछे की ओर फोल्ड करके एक सिलाई और लगा लेनी है और इसमें से हम नाड़ी पिरो लेंगे। यदि आप नेफा पट्टी लगाने का वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप देख सकते हैं।